आईआईटी दिल्ली वालों को क्या? हम बुला लो आ जाओ। इनके जोरदार तालियों से स्वागत किया जाए।
अरे अरे भैया वैसे पता है सर मैं आज साढ़े पाँच आपकी क्लास के बाद मैं बोलने वाला था कि एक दस मिनट का सेशन लगा दो।
अच्छा अब लगा देते हैं लोग।
हाँ। नहीं <laughs> अरे इनका एक टॉपिक बच रहा था प्यूरिफिकेशन वाला तो आज मैं रिकॉर्ड कर दिया मैंने आज शाम तक अपलोड हो जाएगा है ना?
हाँ बहुत बढ़िया।
क्योंकि वो संडे को टेस्ट में आ रहा था। छोटा सा टॉपिक है आप लोगों का हो जाएगा वो कंप्लीट। और आपका जो वादा था वो पूरा याद है हमें जे जे एम पी एस वाली सीरीज़ भी आएगी और जे एडवांस के लेक्चर भी आएँगे है ना?
हम्म बहुत बढ़िया।
चलिए अच्छे से पढ़ाई करिए। हाँ।
आ जाओ।
कुछ बच्चे आए हैं आप लोगों से मिल अरे भैया।
अरे बस बस। कुछ रहो कुछ रहो शाबाश।
हाँ।
अरे बाकी लोग देखे अरे बस भाई।
तो ये ये बच्चे आप ही के जैसे थे? हाँ। ये बच्चे आप ही के जैसे थे लास्ट ईयर लेकिन अब कॉलेज में पहुँच गए तीनों आईआईटी दिल्ली से हैं। एक फ़र्स्ट ईयर में है ये भी फ़र्स्ट ईयर में है और ये सेकंड ईयर में है है ना? शिवांश और रोहित है ना? बच्चों से क्या बोलोगे?
कुछ इनको ज्ञान दो थोड़ा सा।
ज्ञान दो इस समय बड़ा डर लगता है पिछली बार तुम्हें भी लग रहा था।
हाँ।
हाँ।
हाँ हाँ हाँ। तो देखो अब जैसे लास्ट का टाइम है तो तुम्हें बेसिकली रिवीजन पे फोकस करना चाहिए। अब जैसे तुमने क्लास नोट्स बना रखे हैं तो उनको आप शॉर्ट नोट्स बना लो, उनके क्लास नोट्स की रीडिंग लेके शॉर्ट नोट्स बना लो।
उधर कैमरा है ये टीवी इधर है।
अब जैसे लास्ट के टाइम पे तुम्हें टीचर्स की बात ही फॉलो करनी है और तुम टेस्ट के लिए तुम पीवाईक्यू दे सकते हो एज ए टेस्ट, ताकि तुम जैसे हैबिचुअल हो जाओगे, मॉक टेस्ट दोगे जितने ज़्यादा तो तुम एंड के टेस्ट में भी बहुत अच्छा करोगे।
कोई अगर तुम्हें सवाल पूछना है तो पूछ सकते हो ध्यान रखना। ठीक है ये सब लोग आईआईटी दिल्ली के स्टूडेंट्स अभी।
C L R M D H.
<laughs> हाँ ये लिख रहा है कुछ सीआरएमबीएस आप क्या बोलना चाहेंगे?
हाँ।
सर शॉर्ट नोट्स को मल्टीपल रिवीजन करना चाहिए।
थोड़ा इधर आओ कैमरे में नहीं आ रहा धीरे
आओ।
अपने शॉर्ट नोट्स जितने भी बनाए या नहीं भी बनाए तो अभी बना लेना चाहिए और उसको मल्टीपल रिवीजन करना चाहिए। वही सबसे इफेक्टिव होता है और पीवाईक्यू तो करनी ही चाहिए, जो भी है लेटेस्ट के तो कर ही लेने चाहिए एटलीस्ट।
बिल्कुल सही।
आ, मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है जेई के साथ तो मैं तो आ, जो अभी स्टूडेंट है किसी टाइम मैं भी उस वीडियो में था तो आप पी वाई क्यू वगैरह तो जेई आप समझे जेई है क्या? जेई मतलब आपसे कंसेप्ट नहीं पूछती जेई है मतलब एप्लीकेशन ऑफ कंसेप्ट का एग्जाम तो आप जितने ज़्यादा क्वेश्चंस कर सकते हो उतने ज़्यादा सही रहेगा आपके लिए क्योंकि जेई आपसे क्वेश्चन ही डिमांड करता है आपको वहाँ कंसेप्ट ज़्यादा नहीं पूछते तो क्वेश्चन करिए डीपीपी जो आपको मिलता है डीपी के साथ डीपीपी के साथ जो वीडियो सॉल्यूशन भी टीम से प्रोवाइड होता है वो सारे कीजिए आप। आ, क्योंकि मैं खुद ही किया था लास्ट मोमेंट में आ, अच्छी रैंक लेके गया था मेरी भी प्रिपरेशन अच्छी वगैरह नहीं थी तो मैं तो Pankaj सर को दूँ।
आ, देखो आ, मैं तुम्ही से ही सवाल पूछना चाहता हूँ या तुम तीनों में से भी कोई जवाब दे देना। इस टाइम पर बच्चों का कॉन्फिडेंस लेवल एकदम लो हो जाता है तो क्या इन्हीं के साथ ऐसा हो रहा है या सबके साथ होता है ऐसा? तुम्हारे साथ भी हुआ था ये?
आ, मैं बोलना चाहूँगा जैसे सीबीएसई के आ, मेरे टाइम में दो सेशन हुए थे term one term two. Term one में मेरे सिक्सटी परसेंट थे ऑफिशियल बोर्ड में और टर्म टू में नाइन्टी फाइव परसेंट थे। तो आपको ये जो डर है ये डर तो ख़त्म करना पड़ेगा वरना आपसे होगा नहीं। आप अगर अंडर एस्टिमेट करके चलते हैं बहुत जन जैसे आप टारगेट अगर पचास का कीजिएगा तो तीन सौ नहीं आएगा तो आपको टारगेट भी हाई करना चाहिए। जेई जेई जो एग्जाम है ना आप पहले तो उस एग्जाम को समझिए वो एग्जाम आपसे डिमांड क्या करता है। मतलब मैं बहुत बार ही बोलूँगा कि जो ला, लास्ट मोमेंट में तो कोई सौ रैंकर सौ रैंकर वाला जो बच्चा है वो भी मतलब जेई क्वालिफाई नहीं कर सकता या जो एक लाख पे भी बैठा वो भी जेई क्वालिफाई कर सकता है अगर मतलब वो सेल्फ कॉन्फिडेंस है। जैसे मेरी खुद की थी मेरी मेंस खराब हो गई थी फिर भी मैं एडवांस अच्छा किया और मतलब मैं फिर IIT Delhi mathematics and computing department जो आप जानते हो उसका रैंक ओपनर बना था। आ,
बहुत सही।
बहुत बढ़िया।
तो मैंने वो सब सब फॉलो किया था मतलब आप क्वेश्चंस कीजिए। क्वेश्चन से आपको कंसेप्ट होगा शॉर्ट नोट्स वगैरह रिवाइज कीजिए जो फॉर्मूला वगैरह आपको जिनका मतलब होगा डाउट कि मतलब फॉर्मूला याद नहीं होता ये वो तो फॉर्मूला आप कैसे याद करेंगे? फॉर्मूला लाइक क्वेश्चंस करेंगे तो आपको फॉर्मूला तभी याद होगा। आ, ऐसे नहीं कि फॉर्मूला रटने वाली चीज़ नहीं होती आप ये समझिए क्योंकि मैं मतलब बहुत गलतियाँ कर चुका हूँ जेई में तो आप
इनका ना एक तो मैथ्स का बताओ ये बोल रहे हैं कि मैथ्स कैसे पढ़ेंगे क्योंकि मैथ्स आजकल क्या थोड़ी भारी आ रही है ना। हाँ तो इनका मैथ्स का डाउट है।
मेरा 2022 में टफेस्ट आया था जेई एडवांस मतलब हिस्ट्री में टफेस्ट आया था जेई एडवांस का पेपर।
हम्म मैथ्स का पेपर
तो मैथ्स में मेरे सेशन वन में शायद सिंगल डिजिट में थे और सेशन टू में मेरे डबल डिजिट में मैं कैसे किया तो उसमें भी मैं डर गया था लाइक आप पेपर में पहले ही डर जाओगे तो आप कुछ नहीं कर पाओगे। ये मैं बोल बोल के रखूँगा कि लाइक पेपर में आपको डरना नहीं है। जो मैथ्स का जो आप डर बना के चलते हो कि मैथ्स इतनी टफ है मैथ्स तो टफ आएगी ऑब्वियसली क्योंकि जेई है जेई टफ क्वेश्चंस पूछेगा आपसे। मैथ्स में तो आप पीवाई क्यू तो आप कीजिए लाइक आप उसमें वो समझे कि अप्रोच क्या जैसे मैथ्स के एक क्वेश्चन करने के दो तीन अप्रोच हो सकते हैं तो वो दो तीन अप्रोच आप दोनों तीनों याद कर लीजिए कि लाइक कैसे एक क्वेश्चन को करते हैं क्योंकि जो कंसेप्ट होते हैं ना कंसेप्ट बहुत बार रिपीट होंगे। जेई मेंस में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और जेई एडवांस में कंसेप्ट ये दो चीज़ होती है जो रिपीट होते रहते हैं तो बच्चे यही करें। आ, मेरी भी आप अगर स्टोरी जानेंगे तो आप खुद समझेंगे कि मेरी मेंस में बहुत खराब रैंक थी सर।
<laughs> निशान जी आपसे जानना चाह रहे हैं बच्चे।
हाँ रिवीजन कैसे करी? तो लास्ट के दिनों में अभी क्या करते थे मतलब रिवीजन एकदम पूरा डिटेल में बताना।
जैसे लास्ट एकदम
डिटेल मतलब जैसे कि मैं सर क्लास खत्म होती फिर मैं ये लिखता था फिर मैं ये पढ़ता था फिर मैं ये वाले सवाल सॉल्व करता था।
हाँ।
हाँ एक तो जैसे कि मैं अ, मेरा चैनल है यूट्यूब पे C L R M D H नाम
<laughs> ये प्रमोशन नो पेड प्रमोशन इसको म्यूट कर दो बोले। हाँ चैनल वैनल नहीं फॉलो करना है हाँ।
वो SACHIN SIR से पढ़ते हो तो तुम्हें पता ही होगा चैनल का क्यों नाम है।
हाँ।
तो उस पर मैंने वो लास्ट मिनट की टिप्स है वो आज अपलोड हो जाएगी तो वो भी देख लेना। और मैं अभी अभी भी बता देता हूँ।
अरे।
जैसे एक तो वो चैप्टर होते हैं कि जो तुमने पहले से ही कर रखे हैं तो उनको तुम्हें शॉर्ट नोट्स बना के रिवाइज करना है। मैंने शॉर्ट नोट्स एक नोटबुक भर दी थी मैंने शॉर्ट नोट्स की कम से कम मैंने पाँच दस बार उसको रिवाइज किया। जैसे जब भी ब्रेक लिया तो रिवाइज कर लिया तो उससे एकदम मेरे फॉर्मूले दिमाग में बैठ चुके थे। तो ऐसा पेपर में कई बार होता है कि जैसे तुम पेपर दे रहे हो तो तुम फॉर्मूले भूल गए या कोई फैक्टर मिस हो गया तो वैसी चीज़ नहीं होगी। तुम्हें एकदम रिवाइज रहेगा तुम्हारे दिमाग में छप जाएगा। और अब बात आती है जैसे बहुत सारे बच्चे यूँ कहेंगे हमारा सिलेबस पूरा नहीं है चैप्टर बच रहे हैं। तो जैसे देखो जैसे मान लो तुम्हारे टॉपिक बच रहे हैं तो वो तो तुम लेक्चर से कर सकते हो जैसे एक घंटे का वो बच रहा है तो वो तुम टू एक्स पे देख के कर सकते हो। अगर तुम्हारा पूरा चैप्टर बच रहा है तो इस टाइम पे तुम यूँ नहीं कर सकते तुम सारे लेक्चर देख रहे हो क्योंकि लेंथ बहुत ज़्यादा होती है लेक्चर की तुम कवर नहीं कर पाओगे। तो ऐस अब जैसे मंजिल सीरीज चल रही है या फिर पहले की मंजिल टू पॉइंट है या कोई भी सीरीज़ है तुम उससे वन शॉट पे कर सकते हो टू एक्स पे लेक्चर देख के। जैसे मैंने ट्वेल्थ क्लास में मेरा इलेवंथ का भी बैकलॉग था तो मैंने साथ साथ मंजिल मंजिल टू पॉइंट से इलेवंथ के जो बच रहे थे वो कर लिए थे।
हम्म। बट हाँ मंजिल से वही चैप्टर वापस तू भी उसको करेक्ट कर देना वही चैप्टर जो खराब है।
हाँ।
ऐसा नहीं है कि यहाँ से छोड़कर मंजिल के आगे बैठ जाओ बोले सर मंजिल का बता के गए थे अब हम वहाँ पढ़ रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ। हाँ बच्चे यूँ भी करते हैं जैसे सर जैसे लेक्चर लेक्चर हो गए खत्म अब रिवीजन के लिए यूँ करते हैं मैं लेक्चर दोबारा देख लेता हूँ।
हाँ।
जैसे मान लो मैं मैं जैसे जब पढ़ रहा था जब मैं मेरे को कोई डाउट आता था लेक्चर में तब मैं लेक्चर को दोबारा खोलता था तब कमेंट में आते थे रिवाइज तो मतलब बच्चे लेक्चर देख के रिवाइजन कर रहे थे।
वीडियो दोबारा देखने वाला बता रहे हैं भैया। हाँ वीडियो देखकर रिवीजन कर रहे थे बच्चे।
लेकिन तो खुद देखो अगर तुम दोबारा वीडियो देख के रिवाइज कर रहे हो तो तुमने नोट्स बनाए हैं या फिर जो क्लास में नोट्स दिए उनका फ़ायदा क्या है? तो वो क्लास नोट्स इसलिए बनाए ताकि तुम एट द एंड पे तुम रिवाइज कर सको। लेक्चर तुम्हें नहीं देखने तुम लेक्चर देख के तुमने क्लास नोट्स में तो समराइज कर दिया सर ने बोला था कि जैसे ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ऐसे ट्रेंड आ रहे हैं इस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं ये सवाल इंपॉर्टेंट है।
ये सब बातें आपने नोट्स में लिखी होगी तब आपके नोट्स मदद करेंगे।
हाँ जैसे चैलेंजर क्वेश्चन चॉकलेट क्वेश्चंस वो हम्म।
हाँ।
ऐसे। और बस मेहनत करना चाहिए।
एक सेकंड मैं कंक्लूड करूँगा लाइक जो सिलेबस कंप्लीशन का बोलते हैं सारी चीज़ें मैं तो बोलूँगा सिलेबस कभी कंप्लीट होता ही नहीं। किसी बच्चे से भी आप उठा के पूछोगे ना जो सौ रैंक वाला दो सौ रैंक वाला बच्चा भी है वो भी बोलेगा उसका सिलेबस कभी कंप्लीट नहीं हुआ। तो सिलेबस कंप्लीशन का तो ये लाइक जो आपके टॉपिक छूट जाए ना वो टॉपिक देख लेना मतलब देख के जाना कि टॉपिक है क्या। ऐसे मतलब कहीं से भी जैसे मंजिल सीरीज़ हो गई या कुछ भी वन शॉट वगैरह से सिलेबस आपका एंड मोमेंट तक कंप्लीट नहीं होगा ये आप लिख के ले लो। मेरा भी नहीं हुआ था बहुतों का नहीं होता। लेकिन उस उससे आपको डील कैसे करनी है वो बस टॉपिक देख लेना एक बार और क्वेश्चंस लगाना स्टार्ट कर देना। क्वेश्चन से आपकी कंसेप्ट क्लैरिटी सब में होती है लाइक फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ्स तीनों में। साथ साथ
ये ये पूछना चाह रहे हैं सर टेस्ट कब से दें? टेस्ट तुमने दिए थे लास्ट वाले मोमेंट्स पे क्या सबने?
हाँ हाँ।
पर उसमें तो नंबर कम आते हैं फिर डिमोटिवेशन डिप्रेशन ये वो फिर फिर।
मॉक एग्ज़ाम आपको मतलब एग्ज़ाम टेम्परामेंट डेवलप करने में हेल्प करेगा। जैसे लाइक अब एग्ज़ाम में उस, उस दिन आपके कोई क्वेश्चंस आ गए आप वो सॉल्व कर नहीं पाए तो आप उसको अलग तरीके से कैसे डील करोगे? जैसे बहुत सारे जेई में क्वेश्चंस होते हैं जिसमें ऑप्शन एलिमिनेट हो जाते हैं तो वो सब भी आप मॉक एग्ज़ाम से वगैरह सीख सकते हो। जैसे आ, मैं खुद करता था इनके टेस्ट सीरीज़ तो मेरे को पता चलता था कि लाइक ये दो ऑप्शन तो होंगे नहीं क्योंकि क्योंकि क्वेश्चन में वो दिख जाता था। और साथ में लाइक मेरा भी यूट्यूब चैनल अगर आप करो तो।
माइक ऑफ़
रो, रोहित शॉ नाम का है।
तो मैं बता देता हूँ आगे कहानी ये बताओ कि कॉलेज में कैसा माहौल है ये लोग अगले साल आने वाले हैं रैगिंग लोगे कि इनकी कि नहीं?
हाँ हाँ।
पक्का लोग रैगिंग? <laughs> तो भैया तुम लोग जा रहे हो अगले साल इनके कॉलेज में तो मुलाकात कर लेना इनसे।
ये चेहरे याद कर लो ये लोग मिलेंगे तुमको।
हाँ ये मिलेंगे तुम्हें और ये बचाएँगे तुमको। <laughs> अच्छा टी शर्ट भी वही पहनी है क्या तूने? वाह।
बच्चों के आगे ये हुडी आ गई।
<laughs> अच्छा अच्छा।
हाँ ये आईआईटी दिल्ली वाली भैया।
यही वाला यही वाला टैग चाहिए अपने को ठीक है?
पीछे से दिखा दो।
वाह वाह।
पीछे से दिखा दो।
<laughs> देखो। तो बस यही जाना है तुमको और इसी टी शर्ट के लिए तुम मेहनत कर रहे हो इसी हुडी के लिए मेहनत कर रहे हो है ना? चलिए सर अब आप पढ़ा लीजिए वरना बोलने में तो फिर बोलते रहेंगे।
बस हाँ पंद्रह बीस मिनट और।
हाँ।
वरना तो बोले ज्ञान तो इन्होंने दे ही दिया है।
हाँ और क्या। अभी चैनल तीसरे वाले का तो चैनल नहीं आया अभी।
तीसरे वाले का चैनल रह गया। अरे बस। मैं आ रहा हूँ अभी तुम लोग निकल रहे हो क्या? अभी हाँ बस आ रहा हूँ दो पंद्रह बीस मिनट में। आवाज़ आ रही है मेरी?